असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ और स्लाम और एक बार पर मैं आप सब लोगों को अपने चानल में बहुत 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 वेलकुम करता हूँ जिसमें आज हमारे पास यहाँ पर Samsung की तरफ से M-Series का एक और phone M10 अवेलिबल हो गया है यहाँ पर हमारे पास M10 भी M20 की तरफ वाटरॉप नौच स्क्रीन के साथ ही आता है जिसको Samsung Infinity V Display का नाम देता है Budget range में M10 एक अच्छा option साबित हो सकता है M10 आता है हमारे पास यहाँ पर Infinity V Display के साथ Dual Camera, Slim Design और 3400mAh की एक अच्छी बैटरी के साथ डिस्पले के हमाले से हमारे पास यहाँ पर Infinity V Display मौझूद है Waterdrop notch screen के साथ HD Plus Infinity V Display 720p के डिस्पले हमारे पास यहाँ पर मौझूद है 13MP के साथ हमारे पास यहाँ पर F1.9 अपर्चर के साथ Main Camera 5MP के साथ Ultra Wide Camera F2.2 अपर्चर के साथ देखने को मिलता है Ultra Wide Camera हमारे पास यहाँ पर Portrait Mode में भी काम आता है तो इसका मतलब यह फून हमारे पास यहाँ पर किसी भी Triple Camera साथ फून के फीचर को परफॉर्म करता है Front Camera हमारे पास यहाँ पर देखने को मिलता है 5MP का 7.7mm Slim Design इसके अंदर रखा गया है इस फून को चैक करेंगे कि इतना खुबसूरत और कितना स्लेम है 3400 mAh की बैटरी Exynos का 7870 प्रोसेसर जो कि हमें प्रीजेश जेमरेशन के Samsung Galaxy J6 में भी देखने को मिला था 32GB इंटरेज और 3GB की रायम हमारे पास यहाँ पर देखने को मिलती है Samsung Galaxy M10 में Box open करते साथ जब से पहले मैं आप से करूँगा request कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो इसे पर फॉर सब्स्राइब करने बैल आइकन को ज़रूर दबाएगा ताकि हमारी हर नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिक्रिस आपको फॉरी बिलता रहे Box open करते साथ जब से पहले हमारे पास यहाँ पर मौझूद है Baggage, Light-Witted साथ, Quick Start Guides हमारे पास यहाँ पर कुछ मौझूद है उसके अलावा नीचे की तरफ हमारे पास यहाँ पर हमारे यूनिट मौझूद है यूनिट हमें मिलता है Black Color में, Samsung Galaxy M10 हमारे पास यहाँ पर वाकई एक Slim डिजाइन के साथ जनरली Samsung के दूसरे फूल से यह थोड़ा सा Slim हमें लगी रहा है इसको देखेंगे, बाद में बढ़ते हैं अपने accessories की सरफ accessories में हमें 5V 1A का charger ही expected है यहाँ पर 5V 1A का charger हमें देखने को मिलता है जो कि हमारे पास Samsung के दूसरे variants के साथ भी आता है Micro USB 2.0 की एक basic data cable हमारे पास यहाँ पर मौझूद है SIM ejector tool के साथ hand free हमारे पास यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहे M series में अभी तक हमें किसी भी phone में hand free नहीं देखने को मिले M20 में और M10 में भी बढ़ते हैं अपने unit की तरफ और जानते हैं कि इसके अंदर हमारे क्या external features देखने को मिलता है Samsung Galaxy M10 को turn on कर लेते है Dual camera setup हमारे पास यहाँ पर 13 Megapixel का back camera 5 Megapixel का ultra wide camera हमारे पर देखने को मिलता है Single LED flashlight हमारे पास यहाँ पर मौझूद है Front camera की बात की जाए तो 5 Megapixel का front camera हमारे पर मौझूद है Airpiece की placement की गई है यहाँ पर front camera पे water drop non-sisterine के साथ ही Right side पर हमारे पास यहाँ पर power button, volume keys तीचे की तरफ हमारे पास यहाँ पर charging jack, microphone और headphone jack मौझूद है Left side पर हमारे पास यहाँ पर dual sim plus SD card तीनों चीज़े लगाने का option हमारे पास यहाँ मौझूद है SD card हम इसके अंदर लगा सकते है 512 GB तक का उपर की तरफ हमारे पास यहाँ पर microphone मौझूद है तीचे की तरफ हमारे पास यहाँ पर एक और चीज़ में आपको बदाता चलू कि नीचे की तरफ नहीं बलके back side पर नीचे की तरफ हमारे पास यहाँ पर ringer मौझूद है ringer की placement को change कर दिया गया है fingerprint sensor हमें किसी भी किसम का इसके इंदर नहीं देखने को मिलता है जैसे कि फून हमारे पास यहाँ पर turn on हो गया है जल्दी से कर लेता है इस फून को setup और जाता है कि क्या external features हमारे पास यहाँ पर मौझूद है हमारे पास यहाँ पर हमारा M10 setup हो गया है इस फून में किसी भी किसम का fingerprint साथ सा मौझूद नहीं है लेकिन face unlock देखने को मिल रहा है face unlock के performance वैसी है जैसी हमें M20 में देखने को मिली थी face unlock एक reasonable performance प्रवाइट कर रहा है well 3400 damage की battery एक reasonable battery हो सकती है इस टाइब के फून के लिए Samsung Galaxy J6 को replace करता हूँ नजर आ रहा है यह फून तक्रीबल सेम स्पेसिफिशन थोड़े से अच्छे डिजाइन और कुछ बैतर बैटरी के साथ हमारे पास यहाँ पर देखने को मिल रही है उसके लावा हमारे पास यहाँ पर water dog knowledge देखने को मिल रहा है settings में बढ़ता है और जानता है कि हमारे पास यहाँ पर software variant कौन सा देखने को मिल रहा है software variant हमारे पास यहाँ Android 8.1.0 Oreo ही देखने को मिल रहा है 32GB के internet storage में से हमारे पास यहाँ पर user available बचती है 24GB जहां दोस्तों 24GB हमारे पास यहाँ पर देखने को मिल रही है 22.5GB हमें M20 में जबकि 24GB हमारे पास यहाँ पर M10 में देखने को मिल रही है user available हमारे पास यहाँ अच्छा space देखने को मिल रहा है 3GB के रायम हमारे पास यहाँ पर मौचू होता है उसके लावा बात करते हैं इसके डिस्प्ले की तो 720p का डिस्प्ले हमारे पास यहाँ पर किसी भी तरह से colors की कमी महसूस नहीं होने दे रहा quality और resolution में हमें ये feel नहीं हो रहा अगर आपको यह वीडियो को लाइक करें पर दोस्तों साथ शेयर करना मत बूलीगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो इसे भी फॉर सब्स्राइब करें लाइक बैल आइकन को ज़रूर दबाएगा ताकि इसी तरह की नई वीडियो का notification आपको फॉरी मिलता रहे इंशाला आप से मुलागात होगी एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए मेरी तरफ से और बेर चैनल के तरफ से आप सब लोगों को असलाम अलेकुम